Left और right brain में क्या फ़र्क है और दोनों कैसे काम करते हैं और इनका समझना क्यों ज़रूरी है, ये इस वीडियो में हम सीखेंगे। Left and right brain की दो अपोजिट सोच है। Left brain और right brain के दो अलग अलग फंक्शन है। एक सर्वेंट है और एक सोचने का काम करता है। जैसे एक गोल देगा आपको, एक टारगेट देगा और दूसरा उसको करके देगा। इस तरह से समझिए इनको। Left brain और right brain में ये दो पार्ट है माइंड के, ब्रेन के। तो लेफ्ट और right brain में दोनों में से एक ब्रेन आपको डोमिनेट करेगा। तो अगर इनका हम व्यवहार देख लें कि दोनों कैसे काम करते हैं, तो फिर आप अपने आप को यह भी देख सकते हैं कि मेरा कौन सा ब्रेन डोमिनेट कर रहा है। देखिए, left brain जो डोमिनेट करते हैं तो उनके व्यवहार ऐसे होंगे, वो बहुत फैक्ट के ऊपर डिसीजन करते हैं, बहुत सोच में लकीर के फकीर होते हैं, लीनियर सोच होती है उनकी, एक एक प्रोसेस ओरिएंटेड होते हैं। मतलब जैसे काम जैसे होना चाहिए बिल्कुल वैसे ही नहीं हुआ तो उनका माइंड उनको अलाउ नहीं करता, रेजिस्टेंस पैदा करता है। ये बहुत कैलकुलेटिव होते हैं। Opposite of left brain is right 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 brain. Right brain वाले बहुत फीलिंग्स पे काम करते हैं, इमेजिनेशन पे काम करते हैं, सोच पे, उनकी ऐसी डिलाइटफुल सोच होती है, कुछ भी आइडिया आया और उसको करने बैठे। ये बहुत म्यूजिक में इंटरेस्टेड होते हैं, ड्राइंग्स में बहुत अच्छे होते हैं। अब लेफ्ट और right brain में से हमको ये पता चल गया एक डोमिनेट करेगा, तो फिर हम लोगों के जो पर्सनैलिटीज है उनको कैसे समझे कि ये left brain है कि right brain है। देखिए, मैं आपको एग्जांपल बताता हूं। क्रिकेट में हमारे दो बैट्समैन हैं, राहुल द्रविड़ और वीरेंद्र सहवाग। राहुल द्रविड़ जब बॉल खेलते हैं तो उनकी कोशिश होती है कि जितना बुकिश, बिल्कुल टेक्निकली अच्छ जैसे खेलने जाना चाहिए बुक में वैसे खेले। और वीरेंद्र सहवाग right brain है, वो देखते हैं कि इस बॉल के ऊपर पॉसिबिलिटीज क्या है। तो एक ही बॉल पर जो एक माइंडसेट राहुल द्रविड़ का होता है, वीरेंद्र सहवाग का उसको बिल्कुल अपोजिट हो सकता है। यही फर्क है एक लेफ्ट और right brain में। दोस्तों, अगर आप एक कंपनी के मालिक हैं तो एक सीईओ का बहुत जरूरी है कि उसके पास इमेजिनेशन हो, वो नए नए आइडियाज क्रिएट करे। और जो जो ग्राउंड लेवल वर्कर्स हैं उनका बहुत जरूरी है कि वो left brain हो, उनको जो बताया जाए उसको करे और वो सिस्टमेटिक काम करने करने वाले हों। तो ये एक फर्क है कि लेफ्ट और right brain को दोनों को ही हम कैसे इस्तेमाल करते हैं और लाइफ में ग्रो कर सकते हैं।
ये हमको और कहाँ पे काम आ सकता है कि जब आप किसी इंटरव्यू में जा रहे हैं तो आप देख सकते हैं कि दूसरा पर्सन अगर बहुत ज़्यादा देखने की बात करे, इमेजिनेशन की बात करे, ड्रीम्स की बात करे, तो समझिए वो right brain है। और दूसरा पर्सन अगर सिस्टम्स की बात करे, प्रोसेस की बात करे और डेटाज की बात करे तो समझिए वो left brain है। दोस्तों, आप एज ए स्टूडेंट अगर आप माइंड मेमोरी पे काम कर रहे हैं तो अगर आपका left brain बहुत डोमिनेंट है, आप बिल्कुल लकीर के फ़कीर हैं, सिस्टमेटिक चलते हैं, तो आप अपने right brain को भी डेवलप कर सकते हैं। right brain को कैसे डेवलप करेंगे? क्योंकि जो ये हमारे ये memory techniques हैं, सारी इमेजिनेशन पर आधारित है। तो जितना आप इमेजिनेशन पावर को बढ़ाएंगे, जितनी आप इमेजिन करेंगे हर, क्योंकि जितना भी याद करने का काम है वो ज़्यादातर 99% इमेजिनेशन पे है। तो जैसे ही आप इन memory techniques को अप्लाई करेंगे, इनको सीखेंगे, आपकी right brain पावर बढ़ेगी, आपकी इमेजिनेशन पावर बढ़ेगी। तो इस तरह आप अपनी लॉजिकल और अपनी थिंकिंग, अपनी इमेजिनेशन पावर को आप बैलेंस कर सकते हैं। धन्यवाद।